GWALIOR शहर की क्राइम ब्रांच और इंदरगंज पुलिस की संयुक्त कार्रवाई में 1 फरवरी को पकड़े गए स्मैक तस्कर अनीश खान ने पूछताछ में चौंकाने वाला खुलासा किया है। उसने कहा है कि इंदरगंज थाने के 2 सहायक पुलिस निरीक्षक और एक हेड कांस्टेबल से उसकी अच्छी खासी पहचान थी। यह लोग उसे स्मैक को लाने एवं खपाने में मदद करते थे। आरोपी ने इनके नाम एएसआई प्रताप भदौरिया, एएसआई सुघर सिंह और हेड कांस्टेबल कल्याण सिंह बताए हैं। इनकी जानकारी मिलते ही पुलिस अधीक्षक अमित सांघी ने नगर पुलिस अधीक्षक से जांच कर प्रतिवेदन मांगा था। जांच में स्मैक तस्कर अनीश खान से इन पुलिसकर्मियों की अंतरंगता साबित हुई है। पुलिस अधीक्षक अमित सांघी ने मामले की गंभीरता को देखते हुए तीनों पुलिसकर्मियों को लाइन अटैच कर दिया है।
अभी हाल में एक स्मैक की कार्रवाई की गई थी, जिसमें मुखबिर की सूचना पे थाना इंदरगंज ने इसमें क्राइम का भी इनपुट था, मुखबिर का भी इनपुट था। 370 ग्राम स्मैक एक व्यक्ति से पकड़ी थी। बाद में पूछताछ पे आया कि ये लंबे समय से बेच रहा था और जो बीट में उस वक्त पदस्थ अधिकारी थे उनके द्वारा कहीं ना कहीं इस पे लापरवाही बरती गई। एक आदमी लगातार स्मैक बेच रहा है और उस पर कार्रवाई नहीं होना समय पे, ये अनेक प्रश्नों को जन्म देता है और इसीलिए इनको प्रथम दृष्टया निलंबित किया गया है। अब इनकी डिटेल जांच होगी और उसके बाद और जो तथ्य आएंगे उस पर कार्रवाई की जाएगी।
खबर मध्यप्रदेश के लिए GWALIOR से गुड्डू सविता की रिपोर्ट।